Ledger क्या होता है, लेजर कैसे बनाते हैं, लेजर क्यों बनाते हैं, कौन सा लेजर कब बनाया जाता है, उसकी कॉन्फ़िगरेशन कैसे करनी है। अगर आप लेजर के बारे में ये सारी चीजें समझ गए तो समझ लो आपको आधा से ज्यादा tally अपने आप आ जाएगा, क्योंकि tally में अगर काम करना है तो आपको लेजर बनाना सही तरीके से आना चाहिए। सारी चीजें लेजर से ही कनेक्ट होती हैं, सारी चीजें लेजर से रिलेटेड ही होती हैं। तो tally में जो मेन खेल है ना, वो सिर्फ और सिर्फ लेजर का है। तो इस वीडियो में हम इसके बारे में जानते हैं कि लेजर क्या होता है, कौन सा लेजर कब बनाया जाता है, लेजर की क्या रिक्वायरमेंट होती है, लेजर से क्या क्या काम होते हैं और लेजर कैसे क्रिएट करते हैं, कितने तरह के लेजर क्रिएट करने होते हैं, तो ये सब हम यहाँ पे डिटेल में समझते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र कुकरेती और स्वागत करता हूं आपका tally technical चैनल पर। अगर मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने इससे पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूं, पहले आप इससे पहले के पार्ट्स देख लीजिए, तभी आप इस वीडियो को या इस सीरीज के इस पार्ट को आगे कंटिन्यू करिए। क्योंकि अगर आप फ्रेशर हैं, आपको tally नहीं आता है, तो आपको पहले इससे पहले के पार्ट जो पार्ट वन से लेके और फिफ्थ तक के जो पार्ट है उसको क्लियर देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि tally क्या होता है, tally में इससे पहले क्या क्या चीजें आपको करनी मैंडेटरी है, तभी आप इस सिचुएशन में या इस पोजीशन तक पहुंचेंगे कि आपको लेजर के बारे में समझ आएगा। तो दोस्तों बात करते हैं कि लेजर होता क्या है। तो लेजर दोस्तों tally में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लेजर के ऊपर ही सारा tally बेस होता है। अगर आपको कुछ वाउचर एंट्री करनी है या कुछ भी आपने रिपोर्ट जनरेट करनी है, कुछ भी accounting करनी है, तो सबसे पहले आपको लेजर आपके पास होना चाहिए। मतलब आपने सबसे पहले लेजर को क्रिएट करना है। तो दोस्तों लेजर को हिंदी में कहते हैं खाता बही। खाता मतलब अकाउंट और बही मतलब बुक। तो जब भी आप कोई बुक लिखेंगे, बुक लिखने का मतलब है जब भी आप कोई एंट्री करेंगे, आप कॉन्ट्रा एंट्री करेंगे, आप पेमेंट एंट्री करेंगे, रिसीट एंट्री करेंगे, जर्नल करेंगे, purchase, sale, debit note, credit note, किसी भी तरह की कोई एंट्री करेंगे तो उसके लिए आपके पास लेजर का होना जरूरी है, तभी तो वो एंट्री आगे बढ़ पाएगी। क्योंकि एंट्री में होता क्या है, जो कि हम आने वाली वीडियोज में समझेंगे। जब हम एंट्री लेवल पे जाएंगे, जब हम वाउचर एंट्री पे जाएंगे, तब हम इस चीज को समझेंगे डिटेल में। बस मोटा मोटा ये समझ लीजिए कि जब आप वाउचर एंट्री करते हैं तो किसी न किसी लेजर को या किसी न किसी अकाउंट को, खाता बही को आपको डेबिट करना होता है और किसी को आपको क्रेडिट करना होता है। तो किसी भी एंट्री में यही तो दो चीजें आती हैं, डेबिट और क्रेडिट। मतलब अगर कोई चीज डेबिट हो रही है और दूसरी चीज क्रेडिट हो रही है, तो डेबिट क्रेडिट में अभी हम उलझते नहीं है, इसको हम डिटेल में एंट्री लेवल में समझेंगे। यहाँ पे सिर्फ आप ये समझ लीजिए कि कोई भी एंट्री करने के लिए आपके पास लेजर का होना जरूरी है। जैसे कि आपको किसी को फोन करना है और आपने उसका कॉन्टैक्ट नंबर अपने मोबाइल लिस्ट में या कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं किया, तो आप उसको कैसे सर्च करेंगे कि उसका नंबर क्या है। तो इसी तरह से जब भी आप tally में कोई एंट्री करेंगे, कोई वाउचर एंट्री करेंगे, तो उससे पहले आपको उसका लेजर क्रिएट करना पड़ेगा ताकि आप उसको डेबिट या क्रेडिट कर सकें, क्योंकि एक एंट्री में यही दो चीजें होती हैं, डेबिट और क्रेडिट। अगर आप किसी को डेबिट कर रहे हैं तो दूसरा जो लेजर है वो आपका क्रेडिट हो रहा होगा। तो यहाँ पे सवाल ये आ जाता है कि लेजर कितने क्रिएट कर सकते हैं एक tally में। तो एक tally में आप जितने मर्जी चाहिए लेजर क्रिएट कर सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं होती है। जितने लेजर एक accounting पर्पज से आपको क्रिएट करने हैं या एक एंट्री करने के लिए आपको जितने भी लेजर चाहिए होते हैं आप उतने क्रिएट कर सकते हैं। अब दूसरा सवाल यहाँ पे आ जाता है कि अगर लेजर एक बार क्रिएट हो जाता है तो क्या ये अल्टर होता है? हाँ, अगर आपने कोई लेजर एक बार क्रिएट कर दिया है तो उसके बाद आप उसको अल्टर भी कर सकते हो, उसमें कुछ भी चेंज कर सकते हो। अगर गलती से कोई गलती होगी या उसकी जो डिटेल्स हैं वो मॉडिफाई करनी है तो आप उस लेजर को दोबारा अल्टर भी कर सकते हो। तो अब यहाँ पे सवाल ये आ जाता है कि tally में लेजर को क्रिएट कैसे करते हैं, और अगर किसी लेजर को क्रिएट कर दिया और उसमें हमें कुछ चेंजेस करने हैं, यानी कि जो लेजर बन गया उसको अल्टर कैसे करें, उसकी डिटेल्स को अल्टर कैसे करें, तो ये हम यहाँ पे समझते हैं। तो यहाँ पे लेजर को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको गेटवे ऑफ tally यानी कि कंपनी को लॉगिन कर देना है। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में समझा था कि कंपनी कैसे बनाते हैं, कंपनी में क्या क्या डिटेल्स आपको डालनी होती हैं उसके बारे में, और जो ये गेटवे ऑफ tally है इसके बारे में सब कुछ हम समझ गए थे। तो लेजर को क्रिएट करने के लिए आपको गेटवे ऑफ tally में सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिलता है क्रिएट। तो क्रिएट पे आपने यहाँ पे एंटर कर देना है और उसके बाद आपने सेकंड ऑप्शन चूज कर देना है लेजर। तो लेजर पे जैसे आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे जो ये विंडो आपके पास ओपन हुई है इसको कहते हैं लेजर क्रिएशन विंडो। तो यहाँ पे बहुत सारी डिटेल्स यहाँ पे पूछता है, ये डिपेंड करता है कि आप किस तरह का लेजर क्रिएट कर रहे हैं। अब जैसे कि यहाँ पे हम किसी डेटर का लेजर बना देते हैं। डेटर का मतलब क्या है कि जिसको कि हम सेल करेंगे। अब सेल हम एक एक डेटर को तो नहीं करेंगे, हम मल्टीपल डेटर को सेल करेंगे, मतलब हमारी मल्टीपल पार्टीज होंगी जिसको हम सेल करेंगे। सौ हो सकती हैं, दो सौ हो सकती हैं, दस हो सकती हैं, हजार हो सकती हैं, कितनी भी हो सकती हैं। तो उन सब की जो नेम है उनकी हमें एक लिस्ट बनानी है, एक लेजर यहाँ पे बना देना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे लिस्ट बनाते हैं ए बी सी कंपनी, P V T L T D, ठीक है, प्राइवेट लिमिटेड। तो ये हमने यहाँ पे उसका जो नेम है वो हमने यहाँ पे डाल दिया, ताकि जब भी हम एंट्री करें तो एंट्री करते टाइम पे अगर हमें इस लेजर की एंट्री करनी है, मतलब इसका चाहे सेल करना है या परचेज करना है या जनरल एंट्री करनी है, पेमेंट करनी है, रिसीट करनी है, तो उसके लिए हम सिर्फ इसका नाम डालें और उसकी लिस्ट हमारे पास आ जाए और वहां से सिर्फ हम इसको चूज करेंगे, बाकी कोई भी डिटेल हमें बार बार डालने की जरूरत ना पड़े। तो वो सारी जो डिटेल है उसको हम यहाँ पे पहले ही सेट करके रख देते हैं। तो सबसे पहला आता है नेम। तो नेम में क्या आएगा, आपका लेजर का नेम, जिस नाम से आप लेजर बनाना चाहते हैं। एलियास में अगर आप अपने लेजर को कोई कोडिंग देना चाहते हैं, मतलब अगर आपके जो डेटर्स हैं, डेटर्स में आपने कोडिंग सेट की हुई है उनको पहचानने के लिए, तो आप यहाँ पे जो है उसका एलियास सेट कर सकते हैं एज अ कोड, या फिर कोई इसका जो उपनाम है वो भी आप उसके एलियास में डाल सकते हैं कि अगर आप A B C company private limited को किसी दूसरे नाम से भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम इसका कोड दे देते हैं वन, ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद इसका अगर कोई दूसरा एलियास है, मतलब दूसरा कोई नाम है, वो भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है अंडर। तो अंडर का मतलब क्या है, अंडर होता है दोस्तों कि आप कौन से ग्रुप के अंडर में इसको सेट करना चाहते हैं, कौन से ग्रुप में इसको लेना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको accounting फंडामेंटल समझने पड़ेंगे। तो accounting में क्या होता है कि जो आपकी पार्टीज होती हैं, जो जिसको आप सेल करते हैं, उसको कहते हैं सन्ड्री डेटर। तो सन्ड्री डेटर आपको यहाँ पे ग्रुप ऑटोमेटिकली क्रिएट होके मिलता है। यहाँ पे आपको टोटल चौंतीस ग्रुप जो है बन बनाए मिलते हैं जैसे आप कंपनी क्रिएट करते हैं। और लेजर आपको मिलते हैं दो, जो कि एक प्रॉफिट एंड लॉस का लेजर और एक आपका कैश का लेजर, जो कि जब आप कंपनी क्रिएट करते हैं तो ये आपको बन बनाया मिलता है, आपको इसको बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद बात करते हैं accounting ग्रुप की। तो accounting ग्रुप यहाँ पे चौंतीस आपको यहाँ पे बन बनाए मिलते हैं। जैसे आप कंपनी क्रिएट करते हैं तो जो भी आपकी accounting होती है या जो भी आप लेजर क्रिएट करते हैं तो आपको इन्हीं लेजर में से किसी एक में टैग करना पड़ेगा, क्योंकि इससे बाहर कोई भी ग्रुप नहीं है, कोई भी टैगिंग नहीं है। जो ये ग्रुप्स होते हैं यहाँ पे accounting ग्रुप्स होते हैं, ये डायरेक्टली आपके लिंक होते हैं आपकी बैलेंस शीट, आपके प्रॉफिट एंड लॉस या आपकी जितनी भी accounting जो रिपोर्ट होती है उनसे रिलेट करते हैं। तो इनसे अलग कोई भी एक्स्ट्रा जो है ग्रुप नहीं होते हैं accounting में, या आपको बनाने की जरूरत नहीं होती है। आप इनके अंदर सब ग्रुप जरूर बना सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि जिसको हम सेल करते हैं उसको हम कहते हैं सन्ड्री डेटर, जो कि अभी हम आगे डिटेल में समझेंगे। तो सन्ड्री डेटर का लेजर यानी कि जो हम A B C company private limited है, ये हमारा सन्ड्री डेटर है। अब ऐसे सन्ड्री डेटर हमारे बहुत हो सकते हैं जिसको कि हम सेल करते हैं। A B C company private limited, X Y Z company private limited. तो ये सारे जो है हमारे सन्ड्री डेटर हैं, तो उनके सबके हमें यहाँ पे लेजर बनाने पड़ते हैं या बनाने पड़ेंगे। तो इसको हम किसके अंदर टैग करेंगे, तो यहाँ पे हम यहाँ पे हम सर्च करते हैं सन्ड्री डेटर। तो सन्ड्री डेटर आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम टाइप करते हैं सन्ड्री डेटर, तो ये हम सन्ड्री डेटर के अंदर इसको टैग कर देते हैं। उसके बाद हमारे को यहाँ पे जो भी हम, हमारी सन्ड्री डेटर से रिलेटेड जितनी भी डिटेल्स होंगी वो हमें यहाँ पे नीचे शो करनी स्टार्ट हो जाएंगी, ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। अब मान लीजिए ये आपका कोई बैंक का लेजर बना रहे हो, तो जैसे आप इसको बैंक में टैग करोगे उस बैंक के लेजर को, तो उस बैंक से रिलेटेड जो रिपोर्ट होंगी या जो डिटेल्स होंगी वो आपको उसके नीचे ऑटोमेटिकली एक्सप्लोर होके आ जाएंगी, आपको कहीं भी दूसरी जगह डालने की जरूरत नहीं है। तो ये कौन सा हमारा सन्ड्री डेटर में हम इसको दोबारा से टैग करते हैं। तो बाय डिफॉल्ट क्या होता है, यहाँ पे उतनी ही डिटेल यहाँ पे आपको शो करता है जितनी की एक लेजर को बनाने के लिए इंपॉर्टेंट होती है। लेकिन इसके अलावा और भी डिटेल्स आप यहाँ पे एनेबल कर सकते हैं। मतलब अगर आपको और ऑप्शन यहाँ पे चाहिए तो यहाँ पे आप एफ ट्वेल्व करके यहाँ पे जो भी ऑप्शन आपको चाहिए उस ऑप्शन को यहाँ पे यस कर सकते हैं। लेकिन जितने भी लेजर क्रिएट करने के लिए जो ऑप्शन अवेलेबल होने चाहिए वो हमें यहाँ पे बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे इसको हम सन्ड्री डेटर के अंदर में टैग कर देते हैं मेंटेन बिल बाय बिल, जो कि हम यहाँ पे यस कर देते हैं, जो कि हम आगे समझेंगे कि इसका इफेक्ट कहां पड़ता है जबकि हम इसकी वाउचर एंट्री करेंगे, बिल बनाएंगे। ठीक है, डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड ये भी हम आगे समझेंगे, तो इसको हम एंटर कर देते हैं और एंटर कर देते हैं। ठीक है, तो ये हम जब बिल बनाएंगे तब हम इसको डिटेल में समझेंगे। उसके बाद यहाँ पे इस पार्टी का जो एड्रेस है, जैसे कि हम यहाँ पे कुछ एड्रेस टाइप कर देते हैं, मान लीजिए इस, इसका एड्रेस है। अब इसको मल्टीपल लाइन में भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद कौन सा स्टेट है, क्या कंट्री है, उसके बाद उसका पिन कोड क्या है। अब मान लीजिए इसका पिन कोड है ये। उसके बाद उसकी बैंक डिटेल क्या है, तो इसको आप यहाँ पे यस करेंगे और यस करने के बाद में आप यहाँ पे उसकी बैंक डिटेल डाल सकते हैं, जैसे उसका अकाउंट नंबर क्या है, उसका I F S C code क्या है। मान लीजिए इसका अकाउंट नंबर है एंड उसका जो I F S C code है वो भी हम यहाँ पे डाल देते हैं। ये मान लीजिए उसका अकाउंट I F S C code है एंड कौन सा बैंक है, तो ये बैंक हम यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पे चूज कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद उसका पैन नंबर क्या है, तो अगर आपके पास पैन नंबर है तो आप यहाँ पे उसका पैन नंबर डाल दीजिए, जो भी उसका पैन नंबर है। ठीक है, तो एंट्री करते टाइम पे आपको कोई भी डिटेल नहीं डालनी पड़े और उसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो पहले ही प्री कॉन्फ़िगर होके आपको लेजर मिले। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आ जाता है जीएसटी रजिस्ट्रेशन टाइप, तो यहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन टाइप में रेगुलर ले लेते हैं और यहाँ पे जो उसका जीएसटी नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है, ताकि जब आप इसकी एंट्री करेंगे तो वहां पे ऑटोमेटिकली जो जीएसटी है कैलकुलेट होके आ जाए और इसकी रिपोर्ट, जो जीएसटी की रिपोर्ट है वो हमें एक्यूरेट होके वहां पे मिले, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए हम इसका जो है जीएसटी नंबर डाल देते हैं, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे ये आपके डायरेक्ट जीएसटी पोर्टल से कनेक्ट नहीं है, ये जो है आपके जो कैरेक्टर्स हैं जीएसटी नंबर के जो कैरेक्टर्स होते हैं उसे आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि भाई ये जीएसटी नंबर गलत है या सही है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने डिजिट में कुछ हेर फेर कर दिया या नंबर्स में हेर फेर कर दिया तो वो आपका आ, आ, जो है आपको एरर दे देगा या सेव नहीं होगा, सेव हो जाएगा क्योंकि ये डायरेक्ट आपके जीएसटी पोर्टल से कनेक्ट नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल्स, तो इसको आप यहाँ पे यस कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे जो जो भी उसकी जीएसटी की डिटेल्स हैं उसकी अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे उसको सेट कर सकते हैं। ये हम आगे समझेंगे कि कौन सी डिटेल किस लिए यहाँ पे होती है। उसके बाद ओपनिंग बैलेंस क्या होता है, तो अगर आपकी नई कंपनी है तो नई कंपनी में कोई ओपनिंग बैलेंस तो नहीं होगा, लेकिन अगर आप बुक कीपिंग मैनुअल कर रहे थे या किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में इस कंपनी की बुक कीपिंग कर रहे थे और अब आप tally में करना चाहते हैं तो डेफिनेटली इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस या जो भी फाइनेंशियल ईयर से आप जो है स्टार्ट करना चाहते हैं तो जो उस उसके पिछले वाले फाइनेंशियल ईयर का जो भी ओपनिंग बैलेंस होगा वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं एज अ ओपनिंग बैलेंस, ठीक है। तो ये हमारा जो है लेजर यहाँ पे बन गया है। तो इसी तरह से आप जो है लेजर्स को क्रिएट कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि हमने ये लेजर तो बना दिया, अब इसमें कुछ डिटेल्स थी जो कि गलत हमने डाल दी है, अब हमने उसको चेंज करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे गेटवे ऑफ tally में अल्टर में जाना पड़ेगा और अल्टर में जाने के बाद लेजर में जाना पड़ेगा। तो अभी हमने कौन सा लेजर बनाया, A B C company private limited, तो उसमें हम चलते हैं और यहाँ पे हम इसको अल्टर कर सकते हैं। मान लीजिए इसका कोड जो है हम यहाँ पे वन टू थ्री दे देते हैं, हम वन की जगह वन टू थ्री दे देते हैं और जो इसका एड्रेस है, एड्रेस हम यहाँ पे चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे हम जो एड्रेस है न्यू दिल्ली ना डाल के यहाँ पे यहाँ पे डालते हैं न्यू दिल्ली एंड डैश करके one double zero double one double zero eight zero, ठीक है। इसको भी हम यहाँ पे double one double zero eight zero कर देते हैं, ठीक है, और इसको एंटर एंटर करके सेव कर सकते हैं। लेजर को अगर आपने एंटर एंटर करके सेव नहीं करना है तो शॉर्टकट कमांड है, आप यहाँ पे कंट्रोल ए प्रेस कर सकते हैं, तो जिस फील्ड में भी आप हैं उसको आप आ, सेव कर सकते हैं, आपको एंटर एंटर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से आप लेजर को क्रिएट कर सकते हैं, लेजर को अल्टर कर सकते हैं। अब लेजर कितने प्रकार के होते हैं, कौन से लेजर किस ग्रुप के अंदर में टैग होता है, ये हम अगली वीडियो में समझेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि लेजर क्या होता है, लेजर कैसे क्रिएट करते हैं, लेजर को कैसे अल्टर करते हैं, ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा है, आपके माइंड में कोई सवाल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं जरूर उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, मिलते हैं इस सीरीज की अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।